हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
हेलो, नमस्कार, जय हिंद। हम लोग बायोलॉजी में सेल कोशिका फर्स्ट चैप्टर पढ़ने की कोशिश करेंगे, सेल के बारे में, इसके बारे में स्टडी करेंगे और याद याद करने की भी कोशिश करेंगे, अच्छे समझेंगे कोशिका, सेल। सबसे पहली बात स्टडी ऑफ सेल, यानी कोशिका का जब अध्ययन करेंगे तो उसे क्या बोलेंगे, तो उसे बोलेंगे साइटोलॉजी। सेल से ही साइटो बना है और लॉजी का अर्थ होता है अध्ययन करना। कहीं भी लॉजी शब्द देखें अगर साइंस में तो इसका अर्थ होता है टू स्टडी, अध्ययन करना। तो स्टडी ऑफ सेल साइटोलॉजी। कोशिका की, कोशिका सजीव की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई होती है। संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई क्यों? क्योंकि पूरा शरीर कोशिका से ही मिलकर बना है, यानी कि पूरे शरीर की संरचना कोशिका से होती है, इसलिए संरचनात्मक इकाई है। क्रियात्मक क्यों? क्योंकि एक हमारा शरीर जो भी काम करता है, हमारे शरीर में जो कुछ भी क्रियाएं होती है वो सब क्रियाएं कोशिका में भी होती है। जैसे शरीर की वृद्धि होती है, हमारा शरीर <clears throat> भोज्य पदार्थों का आदान प्रदान करता है, ऑक्सीजन लेता है, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ता है, वृद्धि होती है, तो ये सभी कार्य कोशिका में भी होती है, इसलिए इसको क्रियात्मक इकाई भी कहते हैं। और संरचनात्मक क्यों? क्योंकि पूरा शरीर कोशिका से ही मिलकर बना होता है, इसलिए इसे संरचनात्मक इकाई कहते हैं। कोशिका सेल, कोशिका से बहुत सारे कोशिकाओं से मिलकर ऊतक बना होता है। सभी कोशिकाएं एक प्रकार कार्य नहीं करती हैं, कुछ अलग अलग प्रकार की कोशिकाएं अलग अलग कार्य करने के लिए विविध होती हैं, इसलिए जो एक प्रकार के कार्य करने वाली कोशिकाएं कुछ होती हैं उनको मिलाकर, कुछ कोशिकाओं को मिलाकर ऊतक बोलते हैं। आर्गन, अंग, बहुत सारे ऊतक मिलाकर एक अंग बनाते हैं। जैसे लीवर एक अंग है, हाथ, कान, नाक सब एक अंग है। तो इस प्रकार से बहुत सारी कोशिकाएं मिलाकर, बहुत सारे कोशिका मिलकर ऊतक बनाते हैं और बहुत सारे ऊतक मिलकर अंग बनाते हैं और बहुत सारे अंग मिलकर अंगतंत्र बनाते हैं। जैसे सर्कुलेटरी सिस्टम में रुधिर का भी योगदान होगा, आरबीसी ओबीसी का योगदान होगा। जैसे कंकाल तंत्र में, कंकाल एवं पेशी तंत्र में हड्डियों का योगदान होगा, उसमें मांसपेशियों का योगदान होगा। इस प्रकार से अंगतंत्र बनता है और कई सारे अंगतंत्र मिलकर पूरे शरीर का निर्माण होता है। जैसे मस्तिष्क में नर्वस सिस्टम, उसी प्रकार से कंकाल एवं पेशी तंत्र, सर्कुलेटरी सिस्टम, तो इस प्रकार से बहुत सारे सिस्टम हैं, उस सबको मिलाकर शरीर का निर्माण होता है। कोशिका की खोज किसने की थी? कोशिका की खोज दो प्रकार की कोशिका की खोज हुई थी। एक निर्जीव कोशिका की सबसे पहले खोज हुई थी, उसके बाद सजीव कोशिका की खोज हुई थी। तो निर्जीव कोशिका अर्थात मृत कोशिका की खोज किसने की थी? रॉबर्ट हुक ने की थी।
एक की खोज हुक ने की थी और एक की खोज हाक ने की थी। तो हुक क्या होता है? पंखे का जो हुक लगा होता है, पंखे टांगने वाला हुक लगा होता है, वो निर्जीव होता है, वो सजीव तो होता नहीं है हुक। तो इसलिए हुक ने निर्जीव कोशिका की खोज करी थी, ये कार्क में करी थी। और सबसे पहले सजीव कोशिका की खोज किसने की थी? जीवित कोशिका की खोज तो लीवेन हाक ने की थी। जीवित पहले पादप में हुई थी, फिर जंतु में हुई थी। तो दोनों में जीवित कोशिका की खोज लीवेन हाक ने की थी। हाँक कैसे? जैसे जानवर होते हैं ना, तो जानवर को हाँक के बाहर कर देते हैं, जानवरों को हाँक के दूर कर देते हैं, तो इसलिए हाँक जानवरों को दूर करते हैं, यानी कि सजीव को हाँक के दूर कर सकते हैं। तो सजीव कोशिका की खोज लिवेन हाँक ने की थी, पहले पादप में फिर जंतु में। पादप में किस में की थी? प्याज में। और जंतु में किस में करी थी? दांत में। कोशिका सिद्धांत Cell theory क्या है? इसको स्लीडन एंड स्वान ने दिया था। कोशिका सिद्धांत को स्लीडन और स्वान ने प्रस्तुत किया था। इसके अनुसार सभी सजीवों, सभी सजीव कोशिका में उसके उत्पादों से मिलकर बने हैं, जो सजीव की सबसे छोटी क्रियात्मक एवं संरचनात्मक इकाई है। अभी हम लोग देखें कि कोशिका संरचनात्मक इकाई है और क्रियात्मक इकाई भी है, क्यों है अभी समझाए हम। और पूरा शरीर कोशिका से मिलकर बना होता है, कोशिका से उत्तक बनता है, उत्तक से अंग बनता है, अंग से अंगतंत्र बनता है और अंगतंत्र से बड़ी पूरा शरीर बनता है। कोशिका सिद्धांत के अपवाद भी मिलते हैं। कोशिका, कोशिका सिद्धांत के अपवाद, अपवाद क्या है? वायरस, विषाणु। विषाणु अपवाद क्यों है? क्योंकि कोशिका सजीव होती है, लेकिन विषाणु सजीव भी होता है और निर्जीव भी होता है। ऐसा कैसे? सजीव भी होता है और निर्जीव भी, इसीलिए इसे सजीव और निर्जीव के बीच की कड़ी कहते हैं, क्योंकि जब सजीव के संपर्क में रहता है तो सजीव हो जाता है और निर्जीव के संपर्क में रहता है तो निर्जीव होता है। इसके पास केवल न्यूक्लिक अम्ल होता है। न्यूक्लिक, न्यूक्लिक अम्ल में भी या तो डीएनए होता है या तो आरएनए होता है, दोनों इसके पास नहीं होता है, या तो डीएनए होगा या तो आरएनए होगा। इसी, इसीलिए विषाणु वायरस भी दो प्रकार के हो जाते हैं, वो बात की बात है। तो विषाणु या तो डीएनए अथवा आरएनए से निर्मित होते हैं, जिनके चारों ओर प्रोटीन का आवरण बना होता है और इस प्रोटीन के आवरण को ही कैप्सिड कहते हैं। कैप्सिड याद करेंगे आप, कैप्सिड बार बार पूछा जाता है, कैप्सिड क्या होता है? तो प्रोटीन का आवरण होता है। जैसे कोशिका में क्या होता है? कोशिका में आवरण होता है, कोशिका भित्ति और कोशिका झिल्ली, उसमें बहुत सारे कोशिकांग होते हैं, लेकिन वायरस में सिर्फ एक आवरण होता है, उसके अंदर कुछ नहीं होता। उसके अंदर या तो डीएनए होता है और या तो आरएनए होता है, और कुछ नहीं होता है। और ये जो होता है, ये बाहरी आवरण, ये प्रोटीन से मिलकर बनता है और इसी को बोलते हैं कैप्सिड। तो इसलिए कोशिका सिद्धांत का अपवाद हुआ, क्योंकि उसके अंदर कुछ नहीं है। वायराइड क्या होता है? वायराइड वायरस जैसा ही होता है। वायराइड ये वायरस के समान ही अपेक्षाकृत छोटे होते हैं और ये पादप पौधों में रोग प्रदान करते हैं, यानी पादप रोगकारी हैं। इसमें प्रोटीन अनुपस्थित होता है।
विषाणु और वायरड, वायराइड में अंतर क्या है? वायरस वायराइड में अंतर यह है, ये इनकी जो है कैप्सिड, इनका कैप्सिड प्रोटीन से ही बना होता है, लेकिन इनमें वायराइड में प्रोटीन नहीं मिलता है। एक होता है प्रियान, <clears throat> ये भी कोशिका सिद्धांत का अपवाद है। ये केवल प्रोटीन द्वारा निर्मित होते हैं, इसमें केवल प्रोटीन मिलता है, इसमें न्यूक्लिक अम्ल नहीं पाया जाता है। जैसे विषाणु में या तो डीएनए या तो आरएनए मिलता है, हालांकि मिलना तो साथ में दोनों को चाहिए, लेकिन दोनों साथ में नहीं मिलते हैं, इसलिए अपवाद ये था। इसमें डीएनए और आरएनए कुछ नहीं मिलता है, तो ये भी अपवाद होगा। ये जंतु एवं पादप में तंत्रिका संबंधी रोग उत्पन्न, मस्तिष्क संबंधी ये रोग उत्पन्न करते हैं, जंतुओं में भी पौधों में भी। एक होता है आरबीसी, लाल रक्त कणिकाएं, जो ब्लड में होती है। ब्लड में आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स होती हैं। तो ब्लड में आरबीसी जो होती हैं ये कोशिका सिद्धांत का अपवाद है। क्यों? क्योंकि कोशिका कहता है कि केंद्रक भी होना चाहिए और इसमें केंद्रक होता ही नहीं है, ये केंद्रक विहीन होती है। रुडाल्फ विर्चो बायोलॉजिस्ट हैं, रुडाल्फ विर्चो, इनके अनुसार प्रत्येक नई कोशिका की उत्पत्ति पूर्ववर्ती कोशिका से ही होती है। आमनी सेलुला ई सेलुला। तो प्रत्येक कोशिका की उत्पत्ति, किसी भी कोशिका की उत्पत्ति एक नई प्रकार की कोशिका से ही होगी। किसी व्यक्ति की उत्पत्ति उसके माता पिता से होगी, यानी किसी इंसान की उत्पत्ति किसी इंसान से ही होगी, जानवर से तो होगी नहीं। तो प्रत्येक नई कोशिका की उत्पत्ति पूर्ववर्ती कोशिका से होती है। कोशिका में स्वतः प्रजनन होता है, सेल्फ रिप्रोडक्शन। स्वतः प्रजनन कैसे होता है? कुछ कोशिकाएं प्रजनन करती हैं और कुछ कोशिकाएं उनको विखंडन द्वारा भी उनका प्रजनन होता है। जैसे कोशिका है, एक पूरी कोशिका का सब कुछ भाग टूट गया और टूट के अलग हो गया और यहीं एक पूरी कोशिका बना लिया। एक इधर कोशिका हो गई, एक इधर कोशिका, यानी कि दो कोशिका हो गई, एक कोशिका से दो कोशिका हो गई, चार कोशिका हो गई, यानी कुछ भाग टूट कर, जैसे जंतुओं में यह नहीं होता है, लेकिन अगर जंतुओं में होता, हम लोगों में होता तो नाखून काट कर हम लोग फेंक देते और नाखून काट के फेंक देते तो एक और आदमी बन जाता, ऐसा हो जाता, नाखून से ही एक आदमी बन जाता, क्योंकि नाखून भी कोशिकाओं से मिलकर ही बना होता है। लेकिन जंतुओं में ऐसा नहीं है, विखंडन द्वारा इसमें नहीं होता है। कोशिका सेल दो प्रकार की होती है, एक प्रोकैरियोटिक्स होती है, एक यूकैरियोटिक्स होती है। कोशिकाएं दो प्रकार की होती है। प्रोकैरियोटिक्स को बोलते हैं प्राक केंद्र की। प्राक का अर्थ होता है पहले, प्राक का अर्थ होता है पहले, और केंद्र की मतलब केंद्रक का निर्माण से पहले, यानी कि अभी इनमें केंद्रक का निर्माण नहीं हुआ है। ये आपको सामने दिख रहा है प्राक प्रोकैरियोटिक कोशिका। इसे प्राक केंद्रकी क्यों बोलते हैं? क्योंकि इनमें केंद्रक का निर्माण नहीं हुआ है अभी। असीम केंद्रकी।
इसका भी यही अर्थ हुआ, केंद्रक का निर्माण नहीं हुआ था। इंग्लिश में इसे प्रोकैरियोटिक्स बोलते हैं। यूकैरियोटिक्स क्या है? यूकैरियोटिक्स सुकेंद्रकी, यानी कि केंद्रक निर्माण इसमें हुआ है और इसी का अर्थ ससीम केंद्र की मतलब केंद्र के साथ ही यूकैरियोटिक्स। प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक्स में विशेष रूप से अंतर यह है कि इनमें आप देख रहे हैं कि यहाँ केंद्रक आप कहीं कहीं नहीं दिख रहा आपको, ई आर है ऐसे ही पड़ी हुई है, तो केंद्रक आपको नहीं दिख रहा है, इसमें आपको सीधा सीधा केंद्रक दिख रहा है। तो <clears throat> इसमें कोशिकांग भी बहुत एक आध दो दिखते हैं, बहुत सारे नहीं दिख रहे हैं। इसमें बहुत सारे कोशिकांग दिख रहे हैं, ये सब कोशिकांग दिख रहे हैं, ये सब सब कोशिकांग है, लेकिन इसमें कम दिख रहे हैं। तो यानी कहने का मतलब यह है कि प्रोकैरियोटिक्स जो होता है यानी कि प्राक केंद्र की केंद्रक बनने से पहले कोशिकाएं, और यूकैरियोटिक मतलब सुविकसित कोशिकाएं। जैसे बच्चा होता है, छोटा बच्चा, वो अविकसित होता है, अभी विकास उसका पूरी तरह से नहीं हुआ होता है। और वयस्क जो होता है, मानव वयस्क आदमी जो होता है, वो उसको ले सकते हैं यूकैरियोटिक के तौर पर।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।